जय श्री कृष्णा। Krishna Janmashtami व्रत में खाने पीने का उचित समय क्या है, शास्त्रों में क्या बताया है, संपूर्ण जानकारी आपको हम विस्तार से बताएंगे। इससे पूर्व आपको बताया था कि जन्माष्टमी व्रत का शुभ मुहूर्त क्या है, कौन से समय में हमें कृष्ण भगवान की पूजा अर्चना करनी चाहिए और किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, वो हम उन बातों से हम आपको अवगत करा चुके हैं, वो वीडियो हम आपके लिए अपलोड कर चुके हैं। लेकिन अब हम बात करेंगे कि जन्माष्टमी व्रत में खाने पीने का उचित समय क्या है और इस समय में ही हमें खाना पीना चाहिए, और साथ में जानेंगे वह कौन सा समय है जिसमें हमें कुछ भी खाना पीना नहीं है। अगर हम उस समय में खा पी लेते हैं तो हमारा व्रत जो खंडित हो जाता है, व्रत का पूर्ण फल हमें नहीं मिल पाता है। तो यदि लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक निवेदन ज़रूर करता हूँ, कमेंट बॉक्स को खाली ना छोड़ें। कमेंट बॉक्स में आज तो जय श्री कृष्णा ज़रूर लिखें। भगवान श्री कृष्ण की कृपा से आपके संपूर्ण जो मनोकामनाएं पूर्ण होंगी और संपूर्ण व्रत का फल आपको प्राप्त होगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि कौन सा समय है जिस समय में हमें कुछ भी खाना पीना नहीं है। तो वो समय है सूर्यास्त के बाद। जैसे ही सूर्यास्त हो जाता है, सूर्य आसमान में अस्त हो जाता है, डूब जाता है और अंधेरा छा जाता है, तो उसके बाद हमें कुछ भी खाना पीना नहीं है जब तक यानी कि रात्रि बारह बजे के बाद भगवान श्री कृष्ण की पूजा अर्चना नहीं हो जाती। पूजा अर्चना के बाद हम फलाहार और जूस खा पी सकते हैं, वो समय एक अलग है। लेकिन इससे पूर्व हम अब जानेंगे कि दिन में वो कौन सा समय है जिस समय हम कुछ पी सकते हैं, लेकिन दिन में हम खा तो नहीं सकते, ये ध्यान रखना। फलाहार भी ग्रहण नहीं कर सकते यदि हमें व्रत पूर्ण रूप से करना है। कुछ लोग तो अपनी तपस्या को यहाँ तक श्रेष्ठ कर लेते हैं कि वो तो दिन में भी निर्जला व्रत करते हैं, कुछ भी खाते पीते नहीं हैं। यह अपनी श्रद्धा विश्वास है। लेकिन अधिकांश क्षेत्रों में एक समय ऐसा है जो आप कुछ पी सकते हैं, जूस वगैरह, और जूस है, चाय है और पानी है, ये आप लोग पी सकते हैं। कुछ लोग शिकंजी बनाकर पीते हैं। तो वो समय कौन सा है दोस्तों? वो समय है, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, ये अधिकतर समय है जो अधिकांश क्षेत्रों में प्रचलित है, वो तीन से चार है। वो एक बार आप लोग तीन से चार बजे के मध्य आप लोग एक बार जूस, पानी, चाय पी सकते हैं। और वो आपकी आस्था है, मन है, प्रसन्न है, जिस आस्था से आप लोग भजन व्रत कर रहे हैं और आप लोग खा भी सकते हैं, यानी कि इस समय में आप लोग पी भी सकते हैं और नहीं भी पी सकते हैं, ये आपकी श्रद्धा पर डिपेंड करता है। तो ये जो समय है उचित समय है, इस समय आप लोग कुछ जूस वगैरह पी सकते हैं शाम को तीन से चार बजे के मध्य। और इसके बाद आप लोग जब सूर्यास्त हो जाता है कुछ भी खाना पीना बिल्कुल भी नहीं है, इस बात का आप लोग। और मध्य रात्रि को भगवान श्री कृष्ण की पूजा अर्चना करने के बाद आप फलाहार ग्रहण कर सकते हैं। अन्न बिल्कुल भी इस व्रत में नहीं ग्रहण करना है, पूरी तरह वर्जित है शास्त्रों में। अन्न केवल पारण का जो समय है वो हम आपको बता चुके हैं। और पारण का जो समय है वो सुबह नौ बजकर चवालीस मिनट के बाद ही है, उसके बाद ही आप लोग अन्न ग्रहण कर सकते हैं, ये आप लोग ध्यान रखें। वैसे पारण के दो मुहूर्त हैं, उनके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताएंगे। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, आपको इसी प्रकार की सही और सटीक जानकारियाँ मिलती रहेंगी।